हेलो एवरीवन, यह है learn core Java video series. यह वीडियो सीरीज़ उनके लिए है जो कंप्लीट कोर Java सीखना चाहते हैं। यह इस वीडियो सीरीज़ का वीडियो नंबर 69 है। इस वीडियो में हम Runnable interface को इम्प्लीमेंट करके Thread कैसे क्रिएट करेंगे यह डिस्कस करेंगे। So let us get started now. जैसा कि हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि Java के अंदर Thread बनाने के दो तरीके होते हैं। पहला तरीका होता है Thread क्लास को एक्सटेंड करके। Thread क्लास को एक्सटेंड करके Thread कैसे बनाते हैं यह हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था। दूसरा तरीका होता है Runnable interface को इम्प्लीमेंट करके। So now in this video we will learn how to make a thread by implementing runnable interface. So runnable interface को इम्प्लीमेंट करके Thread कैसे बनाते हैं वह यहाँ पे हम समझें। तो उसके लिए इस प्रोग्राम को हम समझें। इस प्रोग्राम में देखें हमने क्लास बनाया हुआ है माई Runnable और माई Runnable क्लास ने इम्प्लीमेंट किया हुआ Runnable interface को। अब हम जानते हैं कि Runnable interface के अंदर एक मेथड है रन मेथड। हमें जो कोड को as a separate thread execute करवाना है या यूँ कहें कि हमें Thread को जो टास्क असाइन करना है उसको हम रन मेथड के अंदर लिखते हैं। तो यहाँ पे हमने रन मेथड को ओवरराइट किया और रन मेथड के अंदर मैंने कुछ कोड लिखा हुआ है जिसमें सबसे पहली लाइन में हमने लिखा हुआ है system dot out dot print L N के अंदर एज ए स्ट्रिंग Thread लिखा हमने। फिर इस Thread स्ट्रिंग में मैंने कॉन्केटिनेट किया हुआ है thread dot current thread dot get I D. जैसा कि हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि Thread क्लास के अंदर एक स्टेटिक मेथड है करंट Thread. यह जो करंट Thread स्टेटिक मेथड है Thread क्लास की, यह जो करंटली रनिंग Thread है उसका ऑब्जेक्ट रिटर्न करती है। तो जब हमें रनिंग Thread का ऑब्जेक्ट रिटर्न होके मिल जाएगा तो उस ऑब्जेक्ट पे हमने एक मेथड कॉल किया हुआ है गेट आईडी। अब जो गेट आईडी मेथड है वह क्या रिटर्न करेगा, तो ये जो गेट आईडी मेथड है यह उस पर्टिकुलर Thread का आईडी रिटर्न करेगा। ये भी हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि जब भी हम कोई Thread क्रिएट करते हैं तो जेवीएम उस Thread को एक यूनिक नंबर प्रोवाइड करता है जिसको हम बोलते हैं Thread आईडी। ओके, तो यदि आपको वो Thread आईडी जो कि जेवीएम ने Thread को प्रोवाइड किया हुआ है उसको गेट करना है तो गेट आईडी मेथड को आप कॉल कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं चाहता था कि जो भी Thread क्रिएट होगा उसका जो आईडी है वो हमें कंसोल विंडो में विजिबल हो जाना चाहिए। इसके लिए मैंने गेट आईडी मेथड को कॉल किया हुआ है और उसके बाद में हमने एक स्ट्रिंग को कॉन्केटिनेट कर दिया जिसमें लिखा हुआ है is running. Next line में हमने एक फॉर लूप बनाया हुआ है। उस फॉर लूप का काम ये है कि वह जीरो से लेकर नाइन तक के नंबर्स को प्रिंट करेगा एंड then हमने न्यू लाइन में जाने के लिए एक स्टेटमेंट लिखा हुआ है। इस तरीके से रन मेथड के अंदर हमने यह जो कोड लिखा हुआ है यह हम चाहते हैं कि एक एज ए सेपरेट Thread या as a separate process execute हो, इसलिए हमने इसको रन मेथड के अंदर लिखा हुआ है। नाउ अब इस Thread को स्टार्ट करके इसका एग्जीक्यूशन हमें देखना है तो उसके लिए हमने फिर से एक क्लास क्रिएट किया, नाम दिया हुआ है Thread डेमो।
इस Thread डेमो क्लास के अंदर हमने मेन मेथड को डिफाइन किया और मेन मेथड के अंदर फिर से हमने पहले स्टेटमेंट में लिखा हुआ है system dot out dot print L में Thread एज ए स्ट्रिंग और उसके बाद में thread dot current thread dot get I D. यह जो करंट Thread हमने यहाँ पे कॉल किया Thread पे, ऑब्वियसली यह भी करंटली जो रनिंग Thread है उसका ऑब्जेक्ट रिटर्न करेगा। और जैसा कि हम पहले डिस्कस कर चुके हैं इसके पहले के वीडियो में कि जो मेन मेथड है, मेन मेथड का एग्जीक्यूशन भी एक Thread के थ्रू ही होता है। वह Thread जेवीएम क्रिएट करता है जिसको हम बोलते हैं मेन Thread. तो यहाँ पे thread dot current thread method हमने मेन मेथड के अंदर कॉल किया हुआ है। सो, यहाँ पे यह मेथड हमें रिटर्न करेगा मेन Thread का ऑब्जेक्ट और उस मेन Thread पे ऑब्जेक्ट पे हमने गेट आईडी मेथड कॉल किया तो हमें मेन Thread का आईडी यहाँ पे मिल जाएगा। और उसके आगे मैंने प्रिंट करवा दिया है is running. Next line में मेन मेथड के अंदर ही हमने लिखा हुआ है माई Runnable का ऑब्जेक्ट क्रिएट करने के लिए एक स्टेटमेंट। तो हमने कुछ इस तरीके से लिखा, माई Runnable क्लास का नाम, m reference variable equal new my Runnable. Fine. तो हमने जो माई Runnable क्लास क्रिएट किया उसका हमने ऑब्जेक्ट बनाया। Then Thread का ऑब्जेक्ट बनाने के लिए हम फिर से Thread का ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे, जिसके लिए मैंने लिखा हुआ है thread T one equal new thread and then यहाँ पे हमने Thread के कंस्ट्रक्टर में माई Runnable का जो हमने ऑब्जेक्ट क्रिएट किया है उसका रेफरेंस पास कर दिया। ओके, तो हमने Thread का ऑब्जेक्ट क्रिएट किया। Thread का ऑब्जेक्ट बनाने का मतलब ये होता है कि यहाँ पे एक Thread क्रिएट हो चुका है। अब इस Thread को हमने क्या किया हुआ है, माई Runnable का ऑब्जेक्ट प्रोवाइड किया हुआ है एज ए आर्ग्यूमेंट। ये क्यों किया है? क्योंकि हम जानते हैं कि Thread बनाना मतलब कोई पर्टिकुलर कोड को as a separate process execute करवाना, और वह कोड हम कहाँ लिखते हैं, रन मेथड में। तो यह जो Thread का ऑब्जेक्ट हमने क्रिएट किया हुआ है यह कौन सी रन मेथड का कोड एग्जीक्यूट करेगा? तो कौन सी रन मेथड का कोड एग्जीक्यूट करेगा? माई Runnable की। तो माई Runnable का ऑब्जेक्ट हमें देना पड़ेगा सो that ये जो माई Runnable का ऑब्जेक्ट है उसको यूज करके यह जो Thread है वह रन मेथड को कॉल करेगा और उसका जो एग्जीक्यूशन है वह कंप्लीट करेगा। नेक्स्ट स्टेप में हमने जो T1 Thread है उस पर स्टार्ट मेथड को कॉल किया, जो कि हम जानते हैं कि स्टार्ट मेथड का काम होता है कि जो Thread है उसको Runnable स्टेट में भिजवाना, एंड then main method का कोड यहाँ पे कंप्लीट हो गया। इस तरीके से हमने यहाँ पे इस प्रोग्राम में ये डिस्कस किया कि Thread क्रिएट करना हो और वह भी Runnable interface को इंप्लीमेंट करके तो कैसे करेंगे। अब इस प्रोग्राम का फ्लो हम डिस्कस करेंगे। जैसा कि हम जानते हैं कि Java का जो प्रोग्राम है वह मेन मेथड से स्टार्ट होता है। So very first what will happen, main method जरूर सबसे पहले कॉल होती है और यह जो जेवीएम है वह मेन मेथड को कॉल करता है। बट इसके पहले ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं कि मेन मेथड को कॉल करने के लिए जेवीएम पहले एक Thread क्रिएट करेगा जिसको हम मेन Thread बोलते हैं, और वह मेन Thread रिस्पॉन्सिबल होगा मेन मेथड को कॉल करना और मेन मेथड के अंदर जो भी कोड लिखा हुआ है उसको एग्जीक्यूट करना। तो सबसे पहले इस प्रोग्राम में क्या होगा, जेवीएम एक Thread क्रिएट करेगा जिसको हम कहते हैं मेन Thread. ओके, सो यह मेन Thread बना। अब मेन Thread का काम क्या होता है कि मेन मेथड में जो भी कोड लिखा उसको एग्जीक्यूट करना। बट कोई भी Thread डायरेक्टली क्रिएट होने के बाद में एग्जीक्यूशन स्टार्ट नहीं करता है।
सबसे पहले जब Thread क्रिएट होता है तो क्रिएट होने के बाद में Thread को हमें Runnable स्टेट या यूँ कहें कि रेडी टू रन क्यू में भिजवाना कर, पड़ता है। तो यहाँ पे जेवीएम जो है एक Runnable स्टेट या यूँ कहें कि ready to run queue manage करता है। सबसे पहले जो मेन Thread है वह इस क्यू में जाएगा। सो, जैसे ही मेन Thread आपका जो क्यू में चला जाएगा, इसके बाद की जो प्रोसेस होगी उसमें क्या होगा कि इस मेन Thread को सीपीयू अलोकेट किया जाएगा। ओके, तो now next step में यहाँ पे मेन Thread को सीपीयू अलोकेट किया। जैसे ही मेन Thread को सीपीयू अलोकेट होगा, इसका एग्जीक्यूशन स्टार्ट होगा। और जब मेन Thread का एग्जीक्यूशन स्टार्ट होगा, इसका मतलब मेन मेथड का एग्जीक्यूशन स्टार्ट होगा। सो मेन मेथड का एग्जीक्यूशन स्टार्ट होगा। मेन मेथड में वेरी फ़र्स्ट लाइन में हमने जो भी लिखा हुआ है वह एग्जीक्यूट होगा। इसमें हमने कंसोल विंडो पे प्रिंट करवाने के लिए एक स्टेटमेंट दिया हुआ है, तो यह स्टेटमेंट जो है कंसोल विंडो पे प्रिंट हो जाएगा। कुछ इस तरीके से लिखा हुआ आ जाएगा कंसोल विंडो में, Thread वन is running. यहाँ पे जो वन लिखा हुआ है एक्चुअली यह मेन Thread को दिया हुआ Thread आईडी है। ओके, क्योंकि हमने ये कॉल किया था यहाँ पे thread dot current thread dot get ID, तो ये गेट आईडी मतलब इस Thread का आईडी यहाँ पे प्रिंट हो गया, इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ गया thread one is running. Next step में हमने क्या किया हुआ है, माई Runnable का ऑब्जेक्ट क्रिएट किया। माई Runnable वह क्लास है जो हमने क्रिएट किया हुआ है, तो माई Runnable का ऑब्जेक्ट क्रिएट किया। उसके बाद में हमने क्या किया हुआ है, Thread का ऑब्जेक्ट क्रिएट किया। उसके लिए हमने लिखा हुआ है thread T one equal new thread और उसको माई Runnable का ऑब्जेक्ट पास किया। तो जैसे ही Thread का ऑब्जेक्ट बना, इसका मतलब एक Thread क्रिएट हो गया। तो यहाँ पे मैं इस Thread को टी वन कॉल कर रहा हूँ, तो टी वन Thread यहाँ पे क्रिएट हो गया, जो कि मेन Thread का चाइल्ड Thread है, वह Thread जो हमने क्रिएट किया। ओके, यह Thread क्रिएट हो जाने के बाद में नेक्स्ट स्टेप में हमने T one dot start method call किया हुआ है। स्टार्ट मेथड की फंक्शनिंग क्या होती है, जैसा कि हम जानते हैं कि स्टार्ट मेथड जो है वो Thread क्लास की मेथड है और स्टार्ट मेथड किसी भी Thread को Runnable स्टेट में भिजवाने का काम करती है। तो यहाँ पे जब T one dot start हमने कॉल किया तो यह स्टार्ट मेथड क्या करेगा, यह जो टी वन Thread है उसको Runnable स्टेट में भिजवा देगा। यानी यूँ भी कह सकते हैं कि यह रेडी टू रन क्यू में आ गया। किंतु अभी जो सीपीयू अलोकेट किया हुआ है किसको, मेन Thread को। मेन Thread के पास में अभी सीपीयू है और उसका एग्जीक्यूशन चल रहा है, तो आगे एग्जीक्यूट होता रहेगा। पर यहाँ पे देखें मेन मेथड में अब इसके बाद में कोई भी कोड नहीं लिखा हुआ है, तो मेन मेथड का जो एग्जीक्यूशन है यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। एक बात यहाँ पे ध्यान दें, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मेन मेथड या यूँ कहें कि मेन Thread का एग्जीक्यूशन कंप्लीट हो गया इसलिए दूसरे Thread को सीपीयू अलोकेट किया जाएगा, ये बात यहाँ पे नहीं है। ये तो कुछ दूसरे तरीके से भी मैनेज हो सकता था। कहने का मतलब है कि जेवीएम हो सकता है मेन Thread को किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे पॉज कर दे और पॉज करने के बाद में वो जो सीपीयू है किसी दूसरे को अलोकेट कर दे, this is possible. Okay, but यहाँ पे सिंस हमने मेन मेथड के अंदर बहुत ही कम कोड लिखा हुआ है, वो ऑलरेडी एग्जीक्यूट हो चुका है, तो अब क्या होगा, सीपीयू मेन Thread से ले लिया जाएगा और जो नेक्स्ट Thread है यहाँ पे टी वन उसको सीपीयू एलोकेट कर दिया जाएगा। तो नेक्स्ट स्टेप में अब T1 के पास में सीपीयू एलोकेट हो गया। जैसे ही T1 thread को सीपीयू मिलेगा, अब यह अपना एग्जीक्यूशन स्टार्ट करेगा। तो जब यह एग्जीक्यूशन स्टार्ट करेगा, हम जानते हैं कि जो चाइल्ड Thread है T1, वह एग्जीक्यूशन स्टार्ट करेगा, मतलब वह अपनी रन मेथड का एग्जीक्यूशन करेगा। तो रन मेथड के अंदर जो भी कोड लिखा हुआ है वह अब T1 thread के थ्रू एग्जीक्यूट होगा। इसमें सबसे पहले हमने system dot out dot println में एक स्टेटमेंट लिखा हुआ है, वह एग्जीक्यूट होगा। तो इससे इसमें भी कुछ नहीं, बल्कि यह जो Thread क्रिएट हुआ है उसका आईडी प्रिंट होगा। सो जो आउटपुट में वो लिखा हुआ आ जाएगा Thread 14 is running. तो ये जो 14 है यह हमारा जो चाइल्ड Thread है T1 thread जो हमने क्रिएट किया हुआ है उसको दिया हुआ आईडी है। तो ये प्रिंट होके आ गया। उसके बाद में फॉर लूप है, फॉर लूप जो है जीरो से लेकर नाइन तक के डिजिट्स प्रिंट करेगा। तो ये जीरो से लेकर नाइन तक के डिजिट्स कंसोल विंडो में प्रिंट हो जाएंगे। उसके बाद में कंट्रोल जो है न्यू लाइन पे चला जाएगा एंड then run method का कोड भी यहाँ पे कंप्लीट हो गया। सो इस तरीके से T1 thread का एग्जीक्यूशन भी कंप्लीट हो गया। अब यहाँ थोड़ा सा और आप ध्यान दें, इस कोड में मैंने आप लोगों को बताया गया है कि दो Thread है, एक मेन Thread जो जेवीएम ने क्रिएट किया था और एक T1 thread जो हमने क्रिएट किया हुआ है। उनका एग्जीक्यूशन जो है वो एक के बाद एक चला है, बट ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है। ओके, इनका जो एग्जीक्यूशन है वो साइमल्टेनियस भी चलता है, बट साइमल्टेनियस एग्जीक्यूशन कैसे क्या होता है उसका समझने के लिए हम आगे के वीडियोस देखेंगे। अभी के लिए हमने ये देख लिया कि यदि किसी पर्टिकुलर टास्क को हमें सेपरेट प्रोसेस या as a separate thread execute करवाना है तो उसके लिए हम Thread कैसे क्रिएट करेंगे और फिर उसका एग्जीक्यूशन कैसे क्या होगा। Thanks for watching this video.